दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करती हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मेरे चैनल में सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों। और आज वीडियो में जो है शाम को से स्टार्ट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स बने रहिएगा मेरे वीडियो में और मेरे वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अच्छा लगे तो शेयर subscribe ज़रूर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स बने रहिएगा मेरे वीडियो में। फिर मिलूँगी आपसे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं तोड़ रही हूँ गुलाब और गुलाब की जो पत्तियाँ होती हैं उनको मैं एक एक करके इनको जो है मैं छांट लेती हूँ। और एक दो जो है पुराने लगे हुए थे, जैसे कि पहले के लगे हुए थे तो उन पे जो है ज़्यादा धूल मिट्टी हो गई और कुछ ज़्यादा ही गंदे दिख रहे तो इस वजह से मैं इनको साफ़ कर लेती हूँ। एक एक अच्छी अच्छी पत्तियाँ निकाल लूँगी और उसके बाद में फिर हम जो है अच्छे से इसको मैं वॉश करूँगी पहले। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गुलाब जल। तो गुलाब जल जो है बिल्कुल प्योर और नेचुरल है, जो हम अपने हाथों से बनाते हैं वो तो प्योर ही होता है। तो यहाँ पर मैं गुलाब जल बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं दो तीन पानी अच्छे से मैं धो लूँगी, क्योंकि ये जो है बाहर खुले में लगे रहते हैं ना तो बहुत ज़्यादा जो है धूल मिट्टी इस पर हो जाती है। तो इस वजह से मैं यहाँ पर दो तीन बार अच्छे से इसको वॉश कर लूँगी, उसके बाद में फिर मैं इसको बनाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए मैं बहुत अच्छे से इसको जो है मैं धो रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक गिलास पानी लिया है और इसी में मैं डाल देती हूँ पत्तियाँ। तो चलिए अभी मैं चलती हूँ गैस की तरफ। तो यहाँ पर देखिए मैंने रख दिया है गैस पे और गैस को जो है मैंने चालू कर दी। तो बस यहाँ पर देखिए थोड़ी सी देर में दस से पाँच मिनट लगते हैं इसमें बनने में, कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बन गया है। और यहाँ पर मैंने थोड़ी देर के लिए मैंने इसको ढक के छोड़ दिया था और उसके बाद में फिर मैंने छाना है। तो यहाँ पर देख लीजिए इसका जो है पानी पानी मैंने निकाल लिया और बिल्कुल प्योर है। तो यहाँ पर देखिए जो कटोरे में रखा हुआ है तो वो जो नीचे जम गया था छार छार तो वो है, तो इसलिए वो गंदा दिख रहा है। यहाँ पर देखिए बहुत ज़्यादा गंदा निकला था ये और प्योर तो ये वाला है। तो इसको मैं एक बॉटल में सॉरी इसको अभी मैं गिलास में कर लूँगी, उसके बाद में फिर मैं बॉटल में भरूँगी। तो इसको है ना एक स्प्रे बॉटल में भर लेती हूँ मैं। इस जैसे सुबह सुबह कभी भी हमको जो है लगाना है तो सबसे पहले इसको जो है स्प्रे से लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं गिलास से जो है मैं स्प्रे बॉटल में भर लेती हूँ इसको।
जिसकी ड्राई स्किन होती है, जैसे कि सुबह सुबह हम चेहरा धो के आते हैं, एकदम रूखा रूखा हो जाता है चेहरा तो उसको जो है सुबह सुबह चेहरे के धोकर आइए और इसको जो है लगा लीजिए पोंछ करके, पहले चेहरा को पोंछिए, उसके बाद में इसको लगा लीजिए। तो यहाँ पर एक विटामिन ई का कैप्सूल भी मिला सकते हैं इसमें, उससे भी बहुत अच्छी स्किन रहेगी आपकी। तो यहाँ पर देखिए मैंने गुलाब जल बना के तैयार किया है अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। तो फ्रेंड्स ऐसी चीज़ें मैं आपको हर एक कभी कभार मैं आपको देती रहूँगी वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ और यहाँ पर जो है मैं अभी चेहरे पर नहीं लगाऊँ क्योंकि मैंने अभी जो है मॉइस्चराइज़र लगाया था, इस वजह से मैं नहीं लगा रही हूँ। तो मैं फिर जब सुबह सुबह आपको लगा के दिखाऊँगी। तो उसके बाद में फ्रेंड्स मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय और थोड़ी सी आज मैं ठंड के दिन चल रहे तो मन हो जाता है कभी कभार चाय पीने का। तो मैंने जो है खाना पीना बना लिया और उसके बाद में फिर हम चाय बना रहे हैं क्योंकि पहले मैं अगर चाय पी लेती तो मुझे जो है खाना नहीं खपता है, इस वजह से मैं चाय को बहुत देर में पीती हूँ। कभी मेरा मन होता है तो पीती हूँ, नहीं तो मैं ज़्यादा नहीं चाय पीती हूँ। हाँ इससे जो है भूख कम लगती है तो इस वजह से मैं इसको बहुत कम बनाती हूँ चाय और बहुत कम मैं पीती हूँ। और मेरे घर में भी जो है सभी लोग बहुत कम चाय पीते हैं ठंड के दिनों में। जैसे कि कभी संडे होता है तो सुबह सुबह सभी लोग घर पर रहते हैं तो फिर चाय बन जाती है और कुछ नाश्ता बन जाता है, पोहा वगैरह जैसे ही बच्चों को कुछ खाना हो तो वो बनाती हूँ। और हर रोज़ हम लोग जो है चाय नहीं बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं सिर्फ दो कप में चाय कर रही हूँ और एक कप में मैंने आधा दूध आधी चाय करके मयंक को दूँगी क्योंकि उसको जो है मैं खाली चाय चाय नहीं देती हूँ। तो उसके साथ में मैं आधा दूध और आधी चाय मिला के मैंने उसको दे दी थी। तो हम लोगों ने दोनों ने चाय पी ली और उसके बाद में फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पर। और आज मैं यहाँ पर आँगन में जो है साफ़ सफाई कर रही हूँ क्योंकि दो दिन पहले जो है पानी गिरा था तो उस छत पे बहुत ज़्यादा धूल थी। तो वहाँ से जो है पानी आया तो उसके साथ में बहुत सारी धूल हो गई। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। तो मुझे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब कि मेरा इधर ही ज़्यादा आना होता है। सुबह सुबह जैसे कि घूमना फिरना होता है, कपड़े डालने होते हैं और धूप, अभी तो धूप की ज़्यादा ज़रूरत है तो धूप में हम लोग जो है बैठते हैं आके इधर पटिया डली हुई है तो वहाँ पर हम लोग बैठते हैं। तो इस वजह से हमने सोचा पहले यहाँ पर साफ़ कर लेती हूँ तो यहाँ पर आने जाने में भी बहुत अच्छा लगेगा और साफ़ सुथरा रहता है तो मन भी लगा रहता है। तो इसी वजह से मैं यहाँ पर झाड़ू लगा रही हूँ और यहाँ पर जो है मैंने चूल्हे में दो दिन पहले खाना बनाया था तो थोड़ी सी जो है उसकी राख बाहर पड़ी हुई थी तो उसको मैंने चूल्हे में भर के और उसको मैं चूल्हे से पूरे आसपास में जो है मैं सफ़ाई कर लेती हूँ पहले। तो और मैंने खाना पीना बना लिया था और नहा धो करके उसके बाद में जो है मैं आज सफ़ाई कर रही हूँ तो मुझे भी जो है आ, लोग बोल रहे हैं कि सच में कैसे हो? नहा धो लिया उसके बाद में जो है घर की साफ़ सफ़ाई कर रहे तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि सुबह सुबह बच्चे जाते हैं और उसके बाद में फिर जो है मुझे तुरंत ही फिर से खाना बनाना पड़ता है। तो इस वजह से मैं थोड़ी बहुत साफ़ सफ़ाई इतनी जल्दी नहीं कर पाती हूँ। तो मैंने सोचा अभी मैंने खाना बना लिया और नहा धो करके उसके बाद में फिर मैंने सफ़ाई करी थी और सच में बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो गई थी। तो फिर से मैंने जो है कपड़े झाड़े और हाथ पैर फिर से मैंने धो के फिर उसके बाद में बच्चे भी आ गए थे। फिर मैंने सोचा यहाँ पर आज जो है शनिवार है तो मैं कपड़े धो कर के डाल देती हूँ। और अगर संडे को धोती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा परेशानी होती है अकेले धोने में। तो इसीलिए मैंने आधे कपड़े आज धो के डाल दिए और आज जो है मैं थोड़े से जो बचेंगे वो मैं कल धोऊँगी। तो यहाँ पर मैं कैमरा लगा दिया था, मगर मैंने ये नहीं देखा कि सूरज सामने आ रहे तो मेरा जो है थोड़ा सा वीडियो यहाँ पर ठीक नहीं है। तो फ्रेंड्स आप माफ़ कीजिएगा मुझे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं अभी ये सारे कपड़े इनके बच्चों की ड्रेस है तो उसको मैं जो है डाल देती हूँ यहाँ पर सूखने के लिए। मंडे तक तो जो है अच्छे से सूख जाएँगे। तो और अभी यहाँ पर जो है धूप भी बहुत अच्छी पड़ रही है, क्योंकि अभी तो ठंड बहुत कम है, धूप ऐसा मतलब धूप बहुत ज़्यादा पड़ती, ठंड बहुत कम पड़ती है। तो फ्रेंड्स मैं वीडियो का भी एंड करती हूँ। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में।